वेलकम बैक टू क्लीन न्यूज एंपी चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में जरूर बताएं साथी वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मा भूलें खादिय सुरक्षा योजना में जोड़े जाएंगे 28 लाख हिदराईयों के नाम मध्य प्रदेश में राश्ट्री खादिय सरक्षा योजना की पातरता सुची में 28 लाख नए हिदराईयों के नाम जोडेंगे इसके लिए 15 अक्टूबर तक सभी जिलों में अभ्यान चलेगा इसमें स्थानी निकायों की माध्यम से इद्ग्राईयों को चिनित करके आविदन लिये जाएंगे इनका परिक्षन खादिया दिकारी करेंगे और फिर पातरता पर्ची का वित्रन इस्थानी जन प्रतिनीदियों के माध्यम से होगा खादिया नागरे का पूर्थी विभाग ने सभी कलेक्टरों को अभ्यान चलाने की निर्देश दिये हैं 20 तक खत्म हो जाएगी सना तक प्रतम वर्ष की परिक्षाएं जिवाजी विश्विध्याली की सना तक प्रतम वर्ष की परिक्षाएं 20 अगस तक खत्म हो जाएंगी ये परिशर 47 दिनों तक चली अब J.U. ने विध्यारतियों की कौपियों की मुल्यानकन की तैयारी शुरू कर दी है कौपियों की बर्लिंग की जा रही है ताकि कौपियों का मुल्यानकन कराया जा सके शहर साइध गुना जासी में कौपियों का मूल्यानकन कराया जाएगा जिससे रिजल्ट जल्द घोशित किया जा सके 31 अगस तक बीकॉम का रिजल्ट घोशित करने की कार योजना बनाई है जबकि बीए वा पीएससी का रिजल्ट 15 सितंबर तक घोशित किया जा सकता है इंदोर में प्रशास्तने लागू की धारा 144 उलंगन करने पर होगी कारवाई में किसी ने धारा 144 का उलंगन किया तो उस पर धार 186 के तैप कारवाई होगी राजस्तरी रोजका दिवस गॉलियर में सीम शिवराज होंगे शामिल मध्यप्रदेश की युवाओं को अधिक स्यातिक रोजका दिलाने और उन्हें आत्म निर्फर बनाने की दिशा में मध्यप्रदेश की शिवराज सरकार काम कर रही है इसी करम में प्रदेश में रोजका दिवस मनाया जाता है रोजका मिली लगाया जाते है इस महीने राजस्तरी रोजका दिवस 27 अगस्त को गॉलियर में आयूजित किया जाएगा मधिर प्रदेश की राजी पाल मंगु भाई पटील रत लाम दोरे पर पहुचे माननी राजी पाल ने सेलाणा पहुचकर आदिवासी चाथ्रावास ए चाथ्राओं से चर्चकर उनसे सवाल जवाब किये चात्राओं को उजवल भविश्य बनाने की सला दीवाई मातापिता की सेवा करने का संकल पर भी दिलवाया उन्होंने चात्राओं से का की जमाना टैलेंट का है और उन्हें रेस में बने रहना है इसके बाद राजिपाल से इलाना के प्रसिद कैक्टस गार्डन पहुचे जहनोंने विबिम प्रजाती के कैक्टक्स के पेड़ पौधों का वलोकन किया और साथी सबसे बड़े बीसविट के कैक्टक्स के पेड़ के साथ फोटो भी किचवाई रानी कमलापती से जबलपूर तक सफर हुआ मज़े था रानी कमलापती से जबलपूर के बीच चलने वाली जन्शताब्दी एक्सप्रस में विस्टा डोम कोच की सिवा शुरू हो गई है MP की परेटर मंत्री उशा ठाकों ने इसकी शुरुआत किये सफर करने के लिए आपको अधिक किराय का भुकतान करना होगा रेलवे की तरफ से रेट जारी कर दिया गया है विस्टा डोम कोच गाड़ी संग्या 12061 रानी कमलापती जबलपूर जन्शताब्दी एक्सप्रस में लगा है सागर के मडिया डैम में भरा पानी मुआफ़ा मिलने पर भी लोगों नहीं छोड़ा गाव मधिप्रदेश में लगातार बारिश का दौछ चल रहा है नदीनालो के उफान के चलते बांदों में पानी ओवरफ्लो हो रहा है कई जगा बांदों का पानी चोड़ा भी जा रहा है इसके साथ ही जहां नए डैम बने उन छेत्रों के हालाद भी खत्रे में नजर आ रहे है दार डैम की गटना के बाद प्रोशासन अलर्ट पर है सागर जिले में मडिया बांद में भी अपानी भर रहा है शहर के मड़ाता अपने पहचान पत्र को आधान नंबर से लिंक करवा ले इसके लिए वोटर हैल्प लाइन एप डाउनलोड कर स्वैम को उसमे पंजिकरत करे साथ ये अपने परिवार के सदस्यों के आधान नंबर लिंक करे इवं स्वतंतर निश्पक्ष निर्वाचन में अपना योगदान दे आधाल लिंक होने से डुप्लिकेट मड़ाताओं की पहचान होने के साथ मड़ान के समय पहचान करने में आसानी होगी यह अपील कलेक्टर अविनाश्ट लवानिया ने शेहर के सभी मड़ाताओं से की है मनसोक रश्यू पजमर्डी में 17 अगस बद्वार को 20,282 बोरी जीनसों की आवक होई सबसे ज्यादा 13,000 बोरी लहसून 3,800 बोरी सोयाबीन और 1,950 बोरी ग्यों की आवक रही कॉंग्रस पार्टी की विदायक संजी यादव अपने नेतक कमलनासी नारास हो गए है उन्होंने इस्टिफिक की चेतामनी दिया है मामलत जबलपुर्ण अगर में M.I.C. के गठनका है संजे यादव इसलिए नाराज है क्योंकि कमलनाथ ने इस विशे में उनसे बात तक नहीं की उनका फोन रेसीब नहीं किया हूं लेकनी है कि 2018 से लेकर अब तक कमलनाथ से नाराज होकर 20 से ज़्यादा विदायक उनका साथ छोड़ कर जाच चुके हैं जनित को नुकसान पहुचाने वाले आरुपितों की जमानत अर्जियों का विरोध करेंगे वकील मध्यप्रदेश आई कोट और जिलाबार असोसियेशन जबलपुर ने तै कि शीकरी सयुक्ति सामाने सवा के जरीए प्रस्ताप पारत किया जाएगा इसके जरीए उन आरुपितों की जमानत अर्जियों का विरोध करने पर जोड़ दिया जाएगा जिनका सम्वन व्यापक जनित को नुकसान पहुचाने से है इसके अलावा वकीलों की हमलावरों के साथ भी ऐसा ही वहवार किया जाएगा CUET से भाहा निकल प्रवेश देने की मांग अन्यमेतिता और विवादों में गिरी सैयूक्त विश्विध्याले प्रवेश परिक्ष्षा देवी अहिलिया विश्विध्याले के लिए जी का जनजाल बन चुकी है विश्विद्याले की कारी परिशद ने मांग उठाइए कि C.U.E.T. से देवी अहिलिया विश्विद्याले को खुद को अलग कर लेना चाहिए कारी परिशत की आपाद बैटक बुलाकर इस पारे में नेड़ने लेने के लिए विश्विध्याले की कुलपती और रजिस्ट्रार को पत्र लिखा गया है भाजपा संसद्य बोर्ड से हटाये गए नितिंगटकरी और शिवरास सिंग चोहान भाजपा ने अपने संसद्य बोर्ड में बड़ा बदलाफ करते हुए कि इंद्रिय मंत्री नितिंगटकरी और मध्यप्रदेश की सीम शिवरास सिंग चोहान को इससे बाहर कर दिया है इसके अलावब कुछ और नामों को इससे हटाया गया है बाजपा संसद्य बोर्ड में आप किसी भी मुख्य मंत्री को नहीं रखा गया है संसद्य बोर्ड में कुल 11 से दस्यों को रखा गया है इनमें पार्टी अध्यक्ष के नाते जेपी नडड़ा शामिल है और वह इसके अध्यक्ष भी है UIDAI ने आधार को लेकर जारी किया सरकुलर देश की करोड़ों जंता के लिए महत्वपून सूचना है दरसल UIDAI इनके अनुसार यदि आपके पास सरकार द्वारा जारी आधार कार नहीं है तो आपको सरकारी लाब और सबसीडी से वंचित होना पड़ेगा सरकार ने इसको लेकर नियम सत्त कर दिये हैं भारती विशिष्ट पहचार प्राधिकरण के अनुसार सरकारी लाब और सबसीडी पाने के लिए आधार संक्या या नावंगन परची का होना अनिवार है इसके लिए UIDAI ने एक सरकुलर जारी किया है बैंक और बरोदा ने शुरू की नई योजना ग्राकों को अब जमा पर मिलेगा तगरा रिटर्न आज़ादी की सालगिरा यानी 15 अगस के ठीक बाद बैंक और बरोदा ने अपने ग्राकों के लिए नई योजना की शिरुआत की है इस योजना का नामे बरोदा तिरंगा डिपॉजट इस स्पेशल डॉमेस्टिक रीटेल ट्रम डिपॉजट स्कीम के तहल ग्राकों को अपने जमा पैसे पर 6 प्रतीशत तक का ब्याज मिलेगा वहीं सीनिय सिटीजन को अतरेक्ते 0.5 प्रतीशत का ब्याज दिया जाएगा इसके अलावा 0.15 प्रतीशत ब्याज नॉन केपिबल डिपॉजटर्स के लिए दिये जाएंगे बोले ग्रह मंतरी नरुतम मिश्रा अरजुन कपूर जनता को धमकानी की बजाए अभीने पर ध्यान दे मधिप्रदीश के ग्रह मंतरी नरुतम मिश्रा ने फिल्म अभीनेता अरजुन कपूर को लेकर कहा की जनता को धमकाना ठीक बात नहीं है जनता को धमकाने की बज़ाए अपने अभिने पर ध्यान देना चाहिए अपने फिल्मों में हिंदू धर्म को टार्गेट करने वाले टुकड़े टुकड़े गैन के मियाई थी कलाकार बॉयकॉट पर क्यों जनता को धमकाते हैं सिंग्रोली से सीधी तक 100 किलोमीटर चलका रोश जताएंगे यूवा सिंग्रोली जिले में सिंग्रोली सीधी एनेस 39 की हालत खराब है पूरी सड़क गड़े में तब्दील हो गई है सड़क पर चलना मुश्किल है लोग वर्शो से सड़क बनाने की मांग कर रहे हैं इसके लिए जिले के यूवाओं ने मूचा खोल दिया है सड़क की मांग को लेका यूवाओं वासमा सेवियों ने पैदल यात्रा शुरू की है 20 अगस तक 100 किलोमीटर पैदल चलेंगे फेस्बुक पर देवी देवताओं पर आपती जनक टिपड़ी हिंदू संगठनों ने किया प्रदोशन शैडूल में देवी देवताओं के खिलाफ फेस्बुक पर आपती जनक पोस्ट करने पर हिंदू संगठन ने नाराज की चुताई है यहां पोस्ट करने वाले वैक्ती का कुछ उपद्रवियों ने घर तोड़ का ग्रहस्ती का सामाई शती रफ्स कर दिया आपती जरक पोस्ट करने वैक्ती सहे तोड़ फोर करने वाले 12 नामजट लोगों सहे सार्च लदिक अग्यात लोगों के खिलाफ पोलिस ने मामला दर्च किया है सरकारी व्यवस्ता के खिलाफ चात्राओं का हला बोल स्कूल में जड़ा ताला सतना के शाष्की स्कूल की जरजर इमारत जिसके कभी भी नीचे आने का डर है लेकिन शिक्षा विवाग 1300 चात्राओं की जान की परवा किये बगैर इस चरचर इमारत में कभशाय चला रहा है हर रोज की परिशानी से तंग आकर स्कूल की चात्राओं ने स्कूल में ताला डाल दिया और नई स्कूल का निर्मान होने तक पुराने स्कूल ने पढ़ने से मना कर दिया चात्राओं ने स्कूल के टीचरों पर लापरवाई बरतने और आभधरता करने की बाद भी गई है रीवा में जनपत सीयो से मारपीट मामले में भाजपा विधाय केपीतर पार्टी से संगठन नारास रीवा के सर्मो जनपत की सीयो सुरेश विश्रापत जान लिवा हमले में भाजपा विधाय केपीतर पार्टी की मुश्किले बढ़ गई है पूरे मामले में भाजपा संगटन ने भाजपा विदाय केपी त्रिपार्टी को भोपाल तलब किया है इसके साथ भाजपा अध्यक्षे वीडी शर्मा ने कहा कि असी घटनाओं को बरदाश नहीं गिया जाएगा उन्होंने उज्जेन महाकाल मंदिल में हंगामे के मामले में भाजपा युवा मोर्चा के पतदिकारियों पर हुई कारवाई का हवाला दिया शाकारी यात्रियों को रेलवी ने दी बड़ी खुश कवरी अगर आप शाकारी भोजन करते हैं तो अब आपका ट्रेन का सफर पहले से स्यादा सुहाना हो जाएगा रेल से सफर करने के दौरान अब यात्रियों को पूरी तरा सात्रिक भोजन मिल सकेगा आपको बता दे की इंडियान डिल्वी की सबसीडियरी आई-यार सिटी सी ने इसकौन के साथ करार किया इस करार के बाद सात्रिक खाना खाने के इच्चुक यात्री इसकौन मंदे के रस्टुरेंट गोविंदा से खाना मंगा कर ट्रेन में खा सकेंगे आईबीपीएस क्लर्क 2022 प्रिक्षा के आडमिट कार्ट जारी बैंकिंग कामिक चेंज अंसान ने आईबीपीएस क्लर्क परिक्षा 2022 के लिए आडमिट कार्ट जारी कर दिया यह परिक्षा टाईस अगस्त और 3 सितंबर को आयुजित की जाएगी जिन उमिद्वारों ने परिक्षक लिए आफिदन किया है वे आधिकारिक वेबसाइट इन से अपना एडमिट कार्ट डाउनलोड कर सकते है इस भरती के तैट 6000 से अदे कलर्क पदों को भरा जाएगा आई बी पिए सकलर का भरती के लिए तीन चैनों के बाद चैन करता है बिनानुमती प्रदोशन कर रहे आप कारी करताओं को किया गिरफतार इन दौर में बिनानुमती रेगलतिराय पर प्रदोशन कर रहे आप कारी करताओं को गिरफतार कर लिया तुको गंच पुलस ने इनके खिलाफ के इस दर्च किया है सभी को 1888 के तैयर ते गिरफतार किया गिया है पुलस ने हेमन जोशी, मनुज यादा, संजीव, वैद, राजु कान और संजीश शुकला को गिरफतार किया है और ये लोगों की तलाश की जा रही है इंडिया का जिम्भावे के खिलाफ पहला वंडे मैच आज भारती करके टीम इंदिनों जिम्भावे दोरे पर है यहां दोनों टीमों के बीच तीन मैचों की वंडे सीरीज खेली जाएगी सीरीज का पहला मुकाबला आज खेला जाएका बाकी दोनों मैच 20 और 22 अगस्त को होंगे सबी मैच राजदानी हरारे में खेले जाएंगे बता दे कि दोनों टीमे 6 साल बाद एक दूसरे के आमने सामने है आकरी बार भारत और जिंबावे के बीच कोई इंटरनेशनल मैच 22 जून 2016 को केला गया था तब हरारे टी-20 मैच में भारत ने तीन ड़नों से जीत दर्च की थी 19 अगस्त को एक्टिव होगा नया सस्चम अधिप्रदीश का एक बाद फ्रेर मौसम बदलने वाला है अगर आपको न्यूस पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद